तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले Efil ten M G tablet के बारे में। Efil ten M G tablet J B chemicals and pharmaceuticals द्वारा बनाया जाता है। इसमें Tadalafil ten M G content है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग तीन सौ पैंसठ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं Efil टैबलेट के यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Efil टैबलेट के यूजेस के बारे में। Efil टेन टैबलेट का इस्तेमाल पल्मोनरी आर्टेरियल हाइपरटेंशन और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के इलाज में किया जाता है। सबसे पहले जानते हैं treatment of pulmonary arterial hypertension. Pulmonary arterial hypertension से सांस लेना, थकान, चक्कर आना, छाती में दर्द और पैरों में सूजन हो सकता है। यह उन आर्टरीज की दीवारों को मोटे हो जाने के कारण होता है जो आपके फेफड़ों की आपूर्ति करती है, जिससे खून का पहुंचाना मुश्किल हो जाता है। Efil टेन टैबलेट जिसे P D E P five group से कहा जाता है, ये रक्तवाहियों को आराम देकर काम करता है। ये आपके फेफड़ों की धमनियों में ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद कर सकता है और आपको आपके दैनिक गतिविधियों को ज़्यादा आसानी से कर पाने में और थकान या चक्कर आने की समस्या में कमी आ जाएगी। अब जानते हैं ट्रीटमेंट ऑफ इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के बारे में। ये आपके पेनिस में रक्तवाहियों को आराम देकर काम करता है। सेक्सुअली उत्तेजित होने पर यह पेनिस में खून का बहाव बनाता है और इरेक्टन इरेक्शन उत्पन्न करता है। ये दवा केवल आपके सेक्सुअल उत्तेजित होने पर ही इरेक्शन पाने में मदद करेगा। अब जानते Efil टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Efil के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे पीठ दर्द, मिचली आना, सिर दर्द, धुंधली नज़र जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते हैं Efil टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इससे साबुन निकले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Efil टेन टैबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे आप आपकी दवाई लेना नहीं भूलेंगे दोस्तों। अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। इसे सेक्सुअल इंटरकोर्स से एक घंटे पहले लेना सबसे बेहतर होता है, लेकिन आप इसे यौन गतिविधि से 30 मिनट और 4 घंटे पहले कभी भी ले सकते हैं। इसे दिन में एक बार से अधिक बार न लें। अगर आपको हाल में नाइट्र नाइट्रेट लिया है, एंजाइना या सीने में दर्द में इस्तेमाल किए जाने वाली दवाएं, तो Efil टेन टैबलेट न ले। इसके उपयोग से चक्कर या आना या नज़र में धुंधलापन जैसी समस्या हो सकती है। जब तक आप ये नहीं जानते कि यह आपको कैसे प्रभावित करता है, तब तक गाड़ी चलाने या एकाग्रता की आवश्यकता वाला कोई भी काम ना करे। शराब पीने से बचे, क्योंकि यह खड़े होने की क्षमता को कम कर सकता है और अधिक चक्कर आ सकती है। यदि संभोग के बाद चार घंटे बाद भी दवा का असर रहता है तो डॉक्टर से सलाह ले। अगर आपने हाल ही में नाइट्रस सीने में दर्द के इलाज के लिए लिए जाने वाली दवाई ली है तो इसे ना ले। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।